Hello friends, I am Prithviraj Singh and I am warmly welcome you to my channel SightUreal Okay, तो आज हम सभी discuss करने वाले हैं structure of atom part 2 कल मैंने video upload की थी part 1 के बारे में जिसमें हमने देखा था discovery of all the three subatomic particles in detail तो आज हम देखने वाले हैं structure of atom पहले क्या माना जाता था और उसके बाद discovery of subatomic particles के बाद model of atom कैसे कैसे proposed कर किये जाने लगे, nucleus की discovery के बारे में और nucleus क्या होता है ये भी देखेंगे आज nucleus के बारे में, atomic numbers and atomic mass के बारे में तो आज का यह वीडियो होने वाला है वो बहुत ही interesting होने वाला है तो please stick to the end if you want to learn this as much तो चलिए guys सबसे पहले इस channel को subscribe कर दीजे, subscribe button आपको नीचे मिल जाएगा और bell icon को जरूर दबा दीजेगा कि मेरे videos के notification आप तक सबसे पहले पहुचे क्योंकि आप पढ़ेंगे तो ही तो बढ़ेंगे, अब हम आगे बढ़ते हैं जल्दी से तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या माना जाता था तो माननेता यह थी पहले atom के structure को ले करके कि इसमें atom जो है deltans के theory के हिसाब से according to deltans theory deltans theory के हिसाब से हमने देखा था कि atom divide नहीं हो सकता या फिर atom के अंदर कोई structure नहीं है, atom ही सबसे छोटा structure है matter का, तो ऐसा उन्होंने बताया लेकिन जो कि बाद में जाकर कि गलत चाबित हुआ, तो उसके बाद thompson जी ने मैं इनका नाम वाइप कर देता हूँ नहीं तो confusion हो सकती है उसके बाद सबसे पहले thompson ने जे जे thompson जी ने हमें पहला हमारा atomic model दिया तो उन्होंने क्या बताया कि मैं एक पडिंग बनाता हूँ Christmas pudding Okay, suppose this is like a pudding and there are fruits embedded in it Okay, आप बिटाइनिया केक तो खाते ही होंगे या आप कोई भी केक खाते होंगे बार्केट से लेकर के उसमें ये देखी का fruit के या रेट कलर के जो भी आपको अच्छा भी लगता होगा वो थोड़ी मीठे मीठे रहते हैं तो उनमें embedded रहते हैं Christian लोग खाते है Christmas pudding तो उसका structure भी कुछ इसी type का रहता है ये cake type उसमें कुछ fruits embedded रहते हैं और watermelon आप ले सकते हैं और भी अच्छे से समझने के लिए Watermelon में में भी क्या रहता है रेट का पुरा background रहता है juicy और उसमें black colors के seeds जो हैं वो हर जगा embedded रहते हैं तो ऐसा model उन्होंने बताया लेकिन हाला कि उस time तक neutron का नाम और निशान नहीं था neutron तो बहुत बाद यानि 1932 के आसबास आया था और यह proposed कर रहे हैं यह theory मतलब यह model उन्होंने प्रपोस किया था 1903 के आसबास लगभग 30 years का gap है तो no idea about neutron So only उन्होंने बताया कि यह जो cake है हमारा वो है proton और यह जो embedded fruits है fruit particles तो यह हो गए हमारे electron और यह दोनों का जो मात्रा है quantity है वो दोनों आपस में equal है जिसके कारण atom हमारा neutral है तो उन्होंने इतना बताया लेकिन यह तो sufficient नहीं था क्योंकि atom structure जो आज हम पढ़ते हैं आपने सुना भी होगा इस वीडियो के पहले भी और इस वीडियो के बाद भी आप जानेंगे तो वो कुछ अलग ही है थोड़ा complex type का है तो इसके बाद Rutherford जैसे scientists ने कुछ experiments किये और Rutherford experiment के बारे में अगर आपको detailed explanation चाहिए तो मैं एक वीडियो उस पर बना चुका हूँ तो हुआ यू उन्होंने एक thin gold foil लिया बहुत पतला बहुत पतला बहुत पतला तो मान सकते हैं इस type का अब यहां से उन्होंने एक radioactive element से radioactive element से alpha particles को emit किया alpha particles यह क्या होता है तो alpha particles जो है वो आपको जैसे हमने कल के session में देखा था आपने structure of item में ही कि proton जो है वो unit positive charge करी करता है unit positive charge और जो उसका mass भी है वो भी हम unit मानते हैं एक unit unit mass तो alpha particles के पास दो unit positive charge होते हैं और चार unit mass होते हैं मतलब दो proton आप कह सकते हैं दो proton और दो neutron भी कह सकते हैं दोनों मिलाके मतलब दो proton प्लस दो neutron तो जैसा कि आप helium atom में देखते होंगे atomic number 2 इसका मतलब proton का number भी 2 और atomic mass 4 इस कारण से mass number 4 है यानि कि दो neutron और दो proton तो यह जो alpha particles है वो में ली आपके helium ion है क्या है helium ion यह बात हो सकता है आप पहली बार जान रहे हों चली काईस कोई बात नहीं हम आगे बढ़ते हैं तो alpha particles यह होते हैं तो इसी को ऐसे यह लेकिन radium और polonium जैसे radioactive element से निकलते हैं कौन-कौन से यह लिख लीजे radium और polonium और इनका इतना speed होता है okay alpha particles का कि इनके अंदर energy इतनी होती है कि matter में किसी भी matter में यह कुछ हद तक बहुत ही deep penetrate कर सकते हैं जैसे आप कुछ लोगों की आदत को भी ले सकते हैं जैसे हर बात में उनको जानने का मतलब अच्छा रहता है कि इसमें क्या हुआ क्या हुआ च्छा जगा जाते रहते हैं तो उसी तरह से इनके पास भी penetrate करने की कुछ ज़्यादा ही energy होती है तो radium और polonium से ये निकलता है तो अब हम आगे देखते हैं कि और आगे क्या हुआ था बहुत ही interesting बात है याँपर हुआ ये कि gold alpha particles से gold atom, gold foil लिये थे तो gold atom जो है वो size में बड़ा होता है bigger तो ये जो alpha particles जब इस पर stream किया गया तो देखा गया कि alpha particles के ज़्यादा तर raise बिना किसी deflection के आप यहाँ देखिए अगर ये atom हो गोल्ड foil का तो alpha particles बिना किसी deflection के ज़्यादा तर निकल गया तो इसका मतलब ये है कि gold atom यानि कि जितने भी atom है सब में खाली space तो बहुत ज़्यादा है अगर कुछ होता तो वो pass तो नहीं कर पाता है की नहीं simple सी बात है या तो absorb हो जाना चाहिए था अगर कुछ है वहाँ पर जैसे कि light करता है reflect करता है absorb होता है reflect करता है तो उस तरह से alpha particles को भी या तो reflect करना चाहिए था absorb होना चाहिए था या तो कुछ करना चाहिए था लेकिन यहाँ पर कोई deflection नहीं दिखे सीधा वो लोग पार कर गए जैसे वहाँ कुछ हो ही न तो सच है वहाँ कुछ है ही नहीं तो बाद में उनको पता चला कि बस एक छोटा सा area था प्रतेक atom में जो उस alpha particle को बहुत हद तक reflect कर रहा था और एक बात यहाँ पर देखने को मिलेगी कि nucleus में आप सभी जानते है proton होता है यानि की positive charge वाला particle और alpha particle भी आपका positive charge वाला particle ही है तो दो similar charge क्या करते हैं आपस में तो आपको बताने की मुझे जरुवत है नहीं तो उनका कहना ये भी था प्रिदर फॉर्ड का कि positive positive होने के कारण भी वो दोनों आपस में थोड़ा सा दूरी बनाने की कोशिश करते हैं इस कारण से nucleus के थोड़े पास वाला भी जो alpha particle ray होगा वो थोड़ा सा deflect करेगा लेकिन बाकी जगह से वो simply निकल रहा था और बीच में जो nucleus है वो बहुत ही dense और hard होगा जैसा कि हमें biological cell में मिलता है उसका भी nucleus बहुत hard रहता है nucleoplasm के कारण तो यहाँ भी कुछ फैसा यह बहुत dense है लेकिन इसमें nucleoplasm नहीं है इसमें proton और neutron है वो हम आगे देखने वाले हैं ठीक है तो इतना इन्होंने बताया तो इनको यह पता चला तो यहाँ पर हमारा second topic complete होता है आज का जैसे की discovery of nucleus तो nucleus के बारे में उन्होंने क्या क्या बताया चलिए इसको अब हम wipe करके जानते हैं उन्होंने बताया कि nucleus जो है वो बहुत ही dense और hard है hard and dense and very small than atom also very smaller than atom okay तो यह उन्होंने बताया और बाकी space पुड़ा खाली है उन्होंने यह भी बताया तो main यही बात थी उनकी और इतना बताने के बाद उन्होंने एक और model हमें बताया Rutherford's model हम उसे कहते हैं जैसे Thompson जी ने बताया था वैसे ही इन्होंने भी बताया तो उसमें उन्होंने deeply न जा करके थोड़ा सा उपर उपर से अपना काम कर दिया जैसे उन्होंने बताया nucleus है nucleus में proton है neutron इन्होंने भी नहीं बताया क्योंकि यह कुछ आस पास की बात हम कर रहे है 1911 और मैंने आपको बताया कि neutron का discovery हुआ था चैडविक ने किया था जेम्स चैडविक ने 1932 में किस ने किया था जेम्स चैडविक ने तो इसलिए इनको पता नहीं था कि neutron भी कुछ होता है तो उन्होंने बताया nucleus है बीच में बहुत बड़ा atom है बीच में छोटा सा nucleus है जिसमें proton है positively charged particles और बाहर nucleus के बहुत सारे electrons रहते हैं और वो revolve करते है nucleus के around और इन दोनों के बीच में electrostatic force होता है वो क्यों भला क्योंकि electron negative है और यह positive है तो बीच में कुछ electrostatic force of attraction होगा तो उन्होंने बताया यही कारण है कि जो atom में से इलेक्ट्रोन वो गिरते नहीं है चिपक के रहते हैं जैसे रसी से लटके हुए रहते हैं उसी तरह से तो electrostatic force of attraction उन्होंने बताया कि यही कारण है attraction ओके तो यह हमने जान लिया है अब हम discus करने वाले हैं कि इनमें क्या कमी रह गई कमी यह रह गई कि उन्होंने यह नहीं बताया कि electron कि systematic way में कैसे arrange रहता है atom के अंदर और किस तरह से वो rotate करता है revolve करता है nucleus के चारो तरफ तो यह बहुत बड़ी गलती उनसे हो गई तो उसके बाद आते हैं b o h r bore okay आज हम जो मानते हैं जिनका model structure of atom जिनका हम आज भी adapt करते हैं और आज भी use करते हैं मानते हैं तो वो bore and beauty seam के तहत है इन दोनों ने मिलकर इन दोनों के data को देख करके जो हमें पता चला तो वो हम आज भी मानते हैं लेकिन आज हम beauty के बारे में नहीं सिर्फ bore के बारे में बात करेंगे तो इन्होंने क्या बताया इन्होंने बस वो problem solve कर दी कि और एक बात है मैं आपको एक scientific reason देता हूँ कि Rutherford का जो drawback हुआ था limitations हुए थे उनके model के वो क्यों हुए थे क्योंकि physics में एक electromagnetic theory होती है क्या होती है electromagnetic theory जिसके तहत ये कहा गया है कि कोई भी charged particle हो चाहे वो positively charge हो या फिर negatively charge अगर accelerated motion करेगा यानि उसका velocity change होगी as time passes तो acceleration के कारण वो continuously अपना energy radiate करेगा या फिर lose करेगा मतलब आप देख सकते हैं कि nucleus के चारों तरफ Rutherford ने बताया कि गोल गोल orbits में electron जो हैं वो चकर काटते हैं तो आपको ध्यान में आया होगा कि आपने motion first chapter में पढ़ा है class 9 में ही कि अगर circular motion की बात कर रहे हो हम तो velocity उसकी continuously change होती रहती है क्योंकि इस point पर direction यहां है इस point पर velocity का direction यहां है इस point पर velocity का direction यहां है continuously change हो रही है यानि acceleration है तो यहां पर electrons के पास energy बचेगी ही नहीं और proton एक जगह पर है उसके पास बहुत energy है जैसे ही electron के पास energy कम होगी बस वो तुरंत अपने आपको खीच लेगा अपने आपको नहीं तो इन्होंने बताया पहली बात कि nucleus में proton और neutron होते हैं ओके यह उन्होंने बता दिया और nucleus के बाहर जो electron होते हैं electron revolve around the nucleus in particular orbits और इन orbits में खास बात यह है कि यह orbits कम energy level जादा है इसका मतलब जिस electron के पास एक particular energy होगी तो वो उस particular energy level में रह पाएगा अगर उसकी energy कम या जादा हुई तो अपना energy level यानि की orbit चेंज करेगा मतलब जैसे कि यहाँ पर एक diagram काम आएगा यह हो गया हमारा nucleus पहला orbit और दूसरा orbit ही लेते हैं अभी तो इसको KL कहके हम आगे बढ़ते हैं K से शुरुआत होती है orbit numbering की और उन्होंने बताया कि nucleus के pass वाला जो orbit होता है जैसे कि यह k हो गया हमारा तो k जो होगा वो minimum energy वाला होगा इसके पास जो energy होगी वो बहुत कम होगी और यह जो last वाला होगा जो भी KLMNOP जो भी करते होए तो last वाले के पास maximum energy होगी max बहुत energy होती है तो उसी तरह से उसमें जो भी electrons revolve करेंगे तो उनके पास भी energy इसी तरह से distribution की जाती है जो pass में है nucleus के यानि की K shell में है तो उसके पास जो energy होगी वो minimum होगी जो last orbit में है जो भी electrons उनके पास maximum energy होगी तो ये बताया उन्होंने और बताया कि यही कारण है कि electron जो है वो अपनी energy को radiate नहीं करता है so that's it for यहां तक हमने बहुर के model को भी समझ लिया है तो उन्होंने इतना बताया Rutherford का बाकी बाते सही थी तो उन्होंने और इसमें यही add किया अब हम आगे बढ़ते वक्त हम देखेंगे atomic number और atomic mass के बारे में जो कि आज का हमारा last topic होने वाला है तो सबसे पहले atomic number आप chemistry से इतने तो परिशित हैं कि आपको पता होगा कि हर element का एक अपना specific atomic number होता है जैसे हम कुछ elements लेंगे first hydrogen and 8 oxygen and 11 that is sodium and मैं यहां पर short form लिख रहा हूं आपको full form पता होगा और यहां 17 which is chlorine CL यह L है ओके तो यहां मैंने ऐसा क्यों लिखा है तो atomic number जो है आपका atomic number वो होता है number of proton in an atom यानि कि और आपको पता है कि atom जो है वो electrically neutral होता है यानि कि electron का number संख्या is equal to proton की संख्या तो यहां पर proton is equal to electron होता है number में जिस कारण होता है तो आप ऐसा कह सकते हैं कि अगर वो अगर नहीं है electrically normal atom है electrically neutral normal atom normal atom क्या रहता है यह भी आप जान सकते है characteristic normal atom वो electrically neutral होता है electrically neutral तो हम यहां से बस simply यह समझने वाले हैं कि atomic number और mass number में क्या difference है और क्या relation है तो यह होता है number of protons in an atom एक atom में जितने number of proton हो तो भाई किसी normal atom में proton और electron के numbers तो same ही होते हैं तो हम atomic number से पता लगा सकते हैं कि number of electron कितने है और number of proton कितने है एक पंथ दो काज और इसका जो sort form होता है atomic number का वो होता है Z यानि कि hydrogen का Z is equal to 1 और oxygen का भी Z is equal to 8 sodium का भी Z is equal to ऐसे ही करते हुए atomic number को हम Z कहते हैं और यहां मतलब है hydrogen के एक atom में nucleus में एक proton और बाहर भी एक electron और यह oxygen के atom के nucleus में 8 proton and 8 electron outside it और फिर sodium में भी 11 proton होते हैं उसके nucleus में और nucleus के बाहर भी 11 electron होते हैं chlorine के साथ भी same to same है तो हमने atomic number जाल लिया अब हम atomic mass और sorry mass number जानेंगे so here mass number जो actually होता है mass number इसका sort form होता है A okay तो यहां क्या किया जाता है जैसे कि आप जानते हैं कि electron का mass negligible होता है उसको हम consider नहीं करते consider तो यहां पर अब proton बच गया और neutron के लिए मैंने N लिखा है तो nucleus के अंदर दोनों होते हैं तो इनका जो mass होगा लगभग लगभग atom का mass भी तो वही होगा है कि नहीं तो इसलिए mass number जो होता है वो proton प्लस यहां पर proton लिख देता हूं दो plus sign से हम confuse हो सकते हैं proton प्लस neutron के लिए N तो यह हमारा होता mass number प्लस neutron कर दे तो हमारा mass number आ जाएगा mass number is equal to atomic number plus neutron और एक बात याद रखिए हम एक ही element के लिए ले रहें चाहे वो कोई भी element हो अलग-अलग case हम लेंगे हर element के लिए तो यानि कि ऐसा नहीं करना है कि atomic number लेना है hydrogen neutron number लेना है helium का इसलिए मैं कह रहा हूँ एक ही element का है यह तो हमने relation जाना हमने differences जाना और आज के वीडियो में हमने बहुत कुछ कवर किया समड़ी के लिए हमने models देखे अलग-अलग nucleus के discovery के बारे में जाना और atomic number और mass number के बारे में जाना और एक बात रह गई बस छोटी सी कि mass number जो यह है यह तो हुआ हमारा mass number तो mass number ही अगर आप उसमें u लगा दे that means unit तो यही हो जाता है आपका atomic mass मतलब उस particular element का जैसे hydrogen के atom का mass कितना होगा तो mass इतना ही होगा क्योंकि मैं आपको यह बस थोड़ा सा mathematical calculation numerical होंगे तो उसके लिए tension नहीं लेना है यहां देखिए simply हम लोग समझेंगे तो atomic mass हो जाएगा क्योंकि atomic mass मैंने आपको बताया proton और neutron के लिए ही लिया जाता है यह तो mass number था यानि की number of proton and neutron लेकिन एक proton का mass कितना होता है one unit एक neutron का mass कितना होता है one unit ओके तो अब आप यहां देखिए कि हमारा mass number होगा जो number of protons हम oxygen ले रहे हैं ओके तो number of proton कितने है eight तो अगर unity method से आप multiply कर दें तो total mass निकल जाएगा proton का in a oxygen atom and oxygen atom ओके और उसमें neutron कितने हैं तो वो भी eight तो यहां पर हमारा 16u आ जाएगा यह आप समझ रहे हैं कैसे मैं कर रहा हो क्योंकि mass जो है वो दोनों का equal है जो कि one unit है और number of proton या फिर neutron से अलग-अलग case में आप multiply करके plus करेंगे तो आपको atomic mass आ जाएगा तो इस कारण से मैंने आपको बताया और इसका mass number भी यही होगा क्योंकि eight है वो proton और eight है neutron तो is equal to 16 but this is mass number and this is atomic mass okay तो आज का इसी से नम यहीं खत्म करते हैं ऐसे ही videos अगर आपको help करते रहे तो आप अपने friends को बे जीजक share कर सकते हैं उसमें no कोई problem ही नहीं है okay guys तो आज की इस video को यहीं पर खत्म करते हैं बाई करते है प environ वाप है जयंडने आपके झाल सकते हैं